Hello everyone, welcome to online education channel. आज इस वीडियो में मध्य प्रदेश की नदियाँ चंबल नदी के बारे में जानेंगे। यह वीडियो पार्ट टू है। पार्ट वन में नर्मदा नदी के बारे में हम लोग डिस्कस जान चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। आप लोग उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक उसकी मिल जाएंगी, पहले उस वीडियो को देख लें फिर इस वीडियो को देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। चंबल नदी किसके बारे में जानेंगे आज? चंबल नदी के बारे में। यह मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। सबसे पहले पहली नदी कौन सी है? नर्मदा नदी। सबसे बड़ी मध्य प्रदेश की नदी कौन है? नर्मदा नदी है। यह मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। इसे चर्मावती भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम पहले क्या था? चर्मावती भी कहते हैं। चंबल नदी का उद्गम इंदौर के महू तहसील की जानापाव पहाड़ी से हुआ है। इंदौर नदी का, चंबल नदी का उद्गम इंदौर की महू तहसील के जानापाव पहाड़ी से हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है, यह नदी उत्तर पूर्व की ओर बहते हुए उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में यमुना नदी में मिल जाती है। कहाँ मिल जाती है? उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में यमुना नदी मिल जाती है। यह यमुना नदी की सहायक नदी है। हर एग्जाम पूछा जाता है यमुना नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो कौन सी है? चंबल नदी। चंबल नदी की कुल लंबाई कितनी है? नौ सौ पैंसठ किलोमीटर। कितनी है? नौ सौ पैंसठ किलोमीटर। यह महू के निकट से निकलकर धार, उज्जैन, रतलाम, मंदसौर, शिवपुरी, बूंदी, कोटा, धौलपुर होते हुए इटावा से अड़तीस किलोमीटर दूर अपनी जीवन यात्रा पूरी कर यमुना में विसर्जित हो जाती है। इतने जिलों से होकर उन चंबल नदी गुजरती है। धार से, उज्जैन से, रतलाम, मंदसौर, शिवपुरी, बूंदी, कोटा, धौलपुर आदि से यह नदी गुजरती है। चंबल की सहायक नदी के बारे में जान लेते हैं। चंबल की सहायक नदी है कालीसिंध, पारवती, बनारस और पुनासा। ये चंबल की मुख्य सहायक नदियां हैं। चंबल नदी भिंड मुरेना के क्षेत्रों में गड्ढों एवं बीहड़ों का निर्माण करती है। एग्जाम में पूछा जाता है गड्ढों और बीहड़ों का निर्माण कौन सी नदी करती है? कौन सी नदी करती है? चंबल नदी। चंबल नदी पर कौन कौन से बांध निर्मित हैं देने जाते हैं। गांधी सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? चंबल नदी पर, मंदसौर में। गांधी सागर कहाँ है? मंदसौर में। राणा प्रताप बांध कहाँ है? राणा प्रताप बांध चित्तौड़गढ़ राजस्थान में। जवाहर सागर बांध कहाँ है? कोटा राजस्थान में। तीन में चंबल नदी पर तीन बांध स्थित हैं, गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध इसमें स्थित हैं। यह यमुना उत नर्मदा इस चंबल उत टोंस छतवा से लहर की रही कानू होश है। तो दोस्तों ये रहा वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।